सड़क सड़क की उपर सांडे का तेल और मरदाना कमजोरी के इस्तिहार लगेवें और पांच-पांच रुपे की उर्दू की किताबचियां बिखती हैं जो कि जिन्स और जिन्सियत की उपर गलत इंफॉर्मेशन इस अवाम को दे रही हैं जो आपको ठीक लग रहा है लेकर जब मैं आकर ये बात कहूंगी कि ये साइस की इन्सेक्यूरिटी पॉर्नोग्रफी से पैदा हुई है और ये होने की जरूरत नहीं है वी नीड़ टू बी कॉन्फिडेंट अबाउट आर बॉड़ी तो मेरी उपर इतराज है हम ट्रांसजेंडर लोगों उसको नफरत से भी देखते हैं हम उनको हिकारत से भी देखते हैं और अगर बहुत हो जाए तो हम उनको एक दोसौ पांसुर रुपे का नोट पकड़ा के खुश हो जाते हैं अपनी जिंदगी के अंदर इस ट्रांसफोबिया के उपर चड़के आईए जमाते इसलामी असलामलेकुम नासरीन सहरा बरकता आपसे मुखातिब है आप सियासल डोट पी के देख रहे हैं पाकिस्तान में इस वड़ जो डिबेट आफ ड़ टाउन है जो बात सबसे ज्यादा डिसकस हो रही है वो ट्रांसजेंडर बिल डिसकस हो रहा है और कहां यह जा रहा है तासर कमजकम यह दिया जा रहा है कि इस बिल की मदद से लोग अपने जेंडर चेंज करेंगे मर्द खावतीन बनेंगे और खावतीन मर्द बनना शुरू हो जाएंगी और बाका जैसे जमाति इसलामी के सेनिटर साब ने आज एक ट्वीट भी किया और उनका यह कहना है कि आप मर्द हैं और बुनियागी तोड़ पर आप खातून बने हुए यह उनका तो यह कहना नहीं था लेकिन मार्या भी का यह कहना जरूर था और इसी की वज़े से आपकी टैट टो कैंसल हुए बने हैं उन्होंने उसकी बात को ठीक माना मेरे खाल से बिकाज एक पेरिंट बॉड़ी होती है और पेरिंट बॉड़ी के कुछ डिसिजिन्स होते हैं अट दी अंड अव दे टे तमाम स्कूल फाइनशल बिसनस मॉडल पर चलते हैं अगर आपकी फीस अदा हो रही है तो आप चल पाओगे अगर आप लोग फीस नहीं भर रहे तो आप नहीं पर चल पाओगे तो आपकोर्स एक पेरिंट बॉड़ी का साथ देना था और मेरे शनाख्ती कार्ट की ओड़ एक्स है ख्वाजासरा So I am not a woman यह जो एक concept दिया जारा है कि मैंना जिंस तब्दील करा के खुद को औरत के अंदर convert किया है ताके मैं एक औरत की जिंदगी गुजार सकूँ यह बहुत-बड़ा मित है जिसको मैंने multiple times challenge की आगा जी ठीक है Transgender और खाजासरा हिजड़ा खुसरा जो हमारे महाशरे में आम फैम जुबान में इस्तमाल होते हैं difference के है Transgender और खाजासरा में basic difference के है खाजासरा एक सकाफ्ती टर्म है यह बड़े सरीर पाकोहिंद की टर्म है और यह basically बताती है का वह अफराद जो के मर्द और और ओरत या मर्दानगी और जनानगी के मौशरती असून और जुम्रे के अंदर शामिल नहीं होते और वह एक सुफी सिस्टम के अंदर आ जाते हैं उन अफराद को खाजासरा का आ जाते है यह बड़ी प्री-मॉडरन टर्म है, बड़े पुराने वक्तों से चली आ रही है ट्रांसजेंडर की टर्म लगबन कोई 1980s, early 1990s के आसपास सामने आई थी और वह एक दस्तावी जाती तारीफ है तो डॉक्यूमेंटल डेफिनिशन वह यह कहता है कि अगर आपकी जेंडर आइडनिटिटी आपके बुर्थ तौक्यूमेंट से मैच नहीं concerky हो हम यह कह सकते हैं कि ट्रांसजेंड़ी एक डॉक्यूमेंटल वेस्टर्ण झरब्ड है देखें, there are some transgenders who are not khwaja-saraa. जेंडर चेंज करवा लिया, मर्द से औरत हो गया. हम इसको कहते हैं जिन्सी तसही, यानि के आपके वो वाले और्गन्स जो के नुमाया नहीं थे, या आपकी हर्मोनल इंबालेंसे, या आपके साइकोलोजिकल इंबालेंसे को ठीक करने के लिए, आपकी क्या मेडिकल केर हो रही है? सर्जिकल केर, जिसका जिकर किया जाते हैं, कि अप्रेशन करा के मर्द से औरत बन गया, वो तो बहुत थोड़ी ट्रांसजेंडर विमन आप्ट-इंड करती हैं, क्योंकि उसके लिए आपका, आपकी साइकोलोजी, आपकी साइक्याटरी, आपकी बॉड़ी की अनाटमी, इन तमाम चीज़ों को देखा जाता है. ठीक, आचाए, ये मुझे बताएं कि इस वक्ट जो डिसकस हो रहे हैं, ट्रांसजेंडर बिल ये ट्रांसजेंडर एक 2018, इस पर बुनियादी ऐतराजाद क्या है, ये खाजासराओं को ये ट्रांसजेंडर को, जो सौलियाद दे रहे फसिलिटिज, देर एजूकेशन की जॉब की इनहेरिटेंस में, उनकी एक आइडिन्टिटिटी पाकिस्तान में बन जाएग, बट वाट इस देबेट बेसिकली मसाला क्या है? देखे, सबसे पहले तो ये कि पाकिस्तान एक ट्रांसफोबिक कंट्री तो है, ये जितना जो मेरे साथ रिवाया हो रहा है उनलाइन और जो बाकी ख्वाजासराओं के साथ हो रहा है, उससे आपको आया हो चुका होगा, कि हम एक ट्रांसफोबिक कंट्री हैं, हम ट्रांसजेंडर लोगों उसको नफरत से भी देखते हैं, और बहुत हो जाए तो हम उनको एक 200-500 रुपे का नोट पकड़ाकर खुश हो जाते हैं अपनी जिंदगी के अंदर, इस ट्रांसफोबिया के ऊपर चड़ के आई है जमाते इसलामी, और जमाते इसलामी का अगर आप नारेटिव उठा के देखें, तो उन्होंने बड़ी स्ट्रिटीजिकली मल्टिपल जुगों पर डिफरेंट नारेटिव दिया है, उनका जो कोर नारेटिव है, वो यह है कि ये अमरीका की साज़िश है, और ये इमरान खान और शीरी मजारी, ये इमरान खान और शीरी मजारी रात के अंधेरे के अंदर इस बिल को लेकर आई है, जबके ये बिल तो आक्चुली प्रिजेंट हुआ था पाकिस्तान मुस्लिम लिगनून की गावर्मेंट में, और इसके रूल्स पास हुए थे पाकिस्तान थारीक इंसाफ की गावर्मेंट में, तो जब उनको इस बात पर पकड़ा जाए तो पर पर कहते हैं ने ने लेकिन प्र भी तो सपोर्ट किया था, जमाति इसलामी ने ओफेंसिव लॉंच किया राइट अट टाइम बन टीटीप इस मेकिंग अ कमबाक इन खाबर प्रक्तून खुआ अचानी खेर देगें ये एक डिफरेंट निरेटिव आपका राए इसके उपर हो सकती है, वो उसके डिफिनेशन को लेकर कनफ्यूज हैं, वो कहरें के टांसजेंडर की डिफिनेशन को लेकर बहुत सारे मर्द अपना जिंस चेंज करवा देंगे अपने ख्यालात के मुताबबिक तो कैसे डिफाइन होगा अगर एक चेंज की तरफ जाते हैं, एक जंडर चेंज की सेल्फ-perceived gender identity. लेकिन आपने एक सरकात सुना होगा कि अगर मेरा जंस कुई जा के बोल दे कि कुट या बिल्ली है तो क्या वो भी लिख देंगे? तो जाहर है इस बिफुफी से बचने के लिए, एक सेंड लाव पास हुए था 2020 के अंदर, लिच इन्डर चेंडर चेंडर Act Rules 2020. वो क्लिर्ली स्टेट करता है कि आपका जंस एक दफा चेंड होगा वो M से X पे होगा या F से X पे होगा और अगर अगर आपका जंस एक दफा चेंड हो गया है वो दुबारा चेंड नहीं हो सकता है तो एक सी रहेगा वो X ही रहेगा, so you have to be certain, you have to be sure कि आपको ये वाल So हमारा ये initial step था, हम चाह रहे थे कि इसके ज़री जब हमारी community के पास cards आना start हो जाएंगे, तो हम लोग government को बता सकेंगे कि इतने हमारे लोग हैं, इसके हिसाब से हमारे इतने schools बनाए जाएं, इतने public washrooms बनाए जाएं, और अगर कि आपने legislative assemblies केंडर quota fix करना है तो वो रख अगर मैं आपको अपने अलफाज में बयान कर सकूँ, तो यह कहना चाहरी है कि जो self perceived identity है, यानि कि अगर कोई मर्द कह रहा है कि उसने आपने आपको change करना है, transform करवाना है, तो वो X में ही transform करवा सकता है, वो औरत नहीं बन सकता, ऐसा ही है, और कोई औरत मर्द नहीं बन सक करें कि हमें उरत बनाएं, और 12,000 खवातीन के कह रही है कि हमें मर्द बनाएं, उसके वज़े से जो इसलामी खांदानी सिस्टम में वो बहुत ज्याद मुतासिर होगा लेकिन आपकी बात इसकी नफी कर रही है, बिलकुल, so first of all, वो वो वाले figures भी refute हो चुके हैं, उसके by the Interior Ministry, अभी दोबारा नए फिगर्स इंट्रोड्यूस हुए हैं, जो के पार्लिमंट के अंदर दिखाए गए हैं, उनको इन्हों ने शो नहीं किया, जिसे हमें वाज़ तो पर पता चल रहा है कि जो मेजॉरिटी अप्लिकेशन आई हैं, वो M2X की आई हैं, और F2X की आई उनको ने कहा था कि मुझे मुझे मर्द का शनाख्ती कार्ट दिया गया है, जबके मैं एक औरत हूँ, या मैं इंटर सेक्स हूँ, लेकिन मेरी जादा फीचर्स ओरतों वाले हैं, और लाहोर हाय कोर्ट ने उनको लाओ किया था, कि आपना जा कि आई चेंज कर सके, तो ये M तहत होने वाली आप्लिकेशन्स को ट्रांसजेंडर बिल के अंदर ठूंच रहे हैं, बिकॉज जुडिशिल जज्मेंट को तो पार्लिमेंट में चैलेंज नहीं किया जा सकता, उसको पुलिटिसाइज भी नहीं किया सकता, पुलिटिसाइज तो ये सिर्फ एक बिल को कर सक उसकी वज़े से एक डिबेट भी पाकिस्तान में प्रोग होगी है, यह अब भी यहां पर बैठी हुए और मुझे यह शर्फ हासिल हो रहे हैं लेकिन एक चीज़ बताएं कि जो अपने एक्स होना है या फिर आपने एक्स में आना है उसके लिए भी कोई क्राइटरिया को म क्योंकि मर्द को जब मर्द का शनाख्ती कार्ड मिलता है तो उसके फॉर्म बे की कंटिनुएशन है औरत को जब औरत का शनाख्ती कार्ड मिलता है तो उसके फॉर्म बे की कंटिनुएशन है हो सकता है कि बिर्थ के टाइम पर किसी ने घलत उसको मर्द और और औरत लिखती व्हो की और डबलु पैथ की सेनेटर मुष्ताक हमा तो उसके भी खिलाफ हैं उन्हें जो असेंबली के बिल इंट्रडीज कराया एमेंट का उसमें उन्हें बोलाई कि जैंडर डिस्फोरिया या जेंडर इंडर इंटिटी डिसॉर्डर जो के उफिशिली स्टेटिट साइक्याट्र कंडिशन्स हैं इनकी बनियात के ऊपर किसी का भी जंडर चेंज नहीं हो सकता शनाख्ती काट के अंदर भी जी कहते हैं चेंडर इंअशन के उस मुद्री में नहींजागे टाया जाए लेकिनिकल मेडिकल बॉर्ड की जो तज्वीजात हैं उनकी जो पूरी गाइड़ लाइनों कि को अन्टी में जहां पर भी जंडर चेंज किया जाता है, उसके लिए बाकाईदा दो साल का टाइम फ्राइम दिया जाता है, सोचा जाता है, साइकोलोजिस्ट बैठते हैं, आपका एग्जमिनेशन होता है डीटेल में, लेकिन बगायर पाकिस्तान में, अगर सेल्फ आइडेंटिटी आप करना चाह रहे हैं या फिर आपके राइट आगया है, उसके लिए कोई ना कोई रियास्ती साथा पर कोई ना कोई ऐसा मैरेट क्राइटिरिया, कोई ना कोई एग्जमिनेशन तो होना ही चाहिए न कि बंदा खुद जागर कहा दे कि आज रात को मैं चेंज करना चाहता आपकी बात से और बाकी लोगों की बातों से यह तसवर आते है कि आज आपका मूड हुआ और आप ले आपने कार्ड चेंज कर रहा हैं, यानि कि यह हमारा फिर्स टेप था, कि यह फिर्स टेप इस गटिटि अशनाख्थी कार्ड वन बात इस नाट टेस, यूजली लिवस बिलोग पावर्टी लाइं, और हमारे पास जो गवर्मेंट की फसिलिटीज हैं, उनके अंदर ट्रांसजेंडर केर के कुई बेंचमार्क सी महुद नहीं है, और जब हमने इंटर्डूस बाइदर वे करवाने की कोशिश की, तो जमात इसलामी की एफिलिये पाकिस् लेने के लिए जाते हैं तो वह पर नहीं आ यह अक्सिस्टू केर दे रही हैं नहीं आखसेस्टू कॉलिटी दे रही हां और जो बेंचमार्क सामेडिकल के यह उनके खिलाफ हैं, तो यह बेंचमार्क सारी का सारा, इस रिस इस ट्रांसफोबिक अनुजिवजोड जो एंग दोख रचा रहे हैं हकूमत के आगे और अवाम के आगे कि हम इन लोगों के हकूक के तो हकम हैं इसलिए हम मेडिकल बॉर्ड बिठाना चाहते हैं लेकिन हम ट्रांसजेंडर एक्सपर्ट जब आ कि उस मेडिकल बॉर्ड की रूल स्टेट करने की कोशिश करते हैं की गाइडलाइन्स बनाने की कोशिश करते हैं और डॉक्टर्स की वो ट्रेनिंग हो सके हम उस बात की तरफ आते हैं यह उसको भी चालेंज कर देते हैं आप ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि आप और सेनेटर साब एक साथ बैठे हैं सामने सामने बैठे हैं और दो तीन जिंटे के डिबेट हो ताके लोगों को भी समझ आ सके और कम अजगम लोग समझें कि यह बिल क्या है इसकी मन्जूर होना और खाजा सहराओं के लिए ट्रांसजेंडर्स के लिए क्लिए क्या है अगर के ये बात दुरस्त है भी और अगर हम मुश्ताक अमेट साब की लॉजिक के मताबग जाएं तो क्या उन्होंने मेरा मेडिकल सर्टिफिकेट देखा अगर मेरा मेडिकल सर्टिफिकेट देखे बगएर और मेरी तस्वीरों की बुनियाद की उपर या मेरे शनाख्ती कार्ट के पिछले नाम और अब के नाम के कंपारिजन करके वो इस नतीजे के उपर पहुंचे हैं फिर तो मेडिकल बोर्ट की भी जरूरत नहीं होनी चाहिए अगर जमात इसलामी खुद तस्वीरें देख के लोगों की ये फैसले कर सकती है कि कौन हकीकी खवाजासरा है और गहर हकीकी खवाजासरा है तो उनकी तो अपनी लॉजिक फेल हुई है मैं अपनी बेश्चिमार वीडियो में माजी में खुद को मर्द करते रही हैं अपस देखे मैंने खुद को कभी मारद नी का बाइदवे किसी वीडियो केंदा मैंने मेल प्रोनाउंज यूज किया है मैंने ही हम यूज किया है और कमिंग आउट इस ट्रांसजेंडर इस कर रही हैं उनके साथ तो भी रिसंट लिया काम हुआ है तो यह जो स्ट्राटेजी है इस स्ट्राटेजी इस में भूभी तोर पर वाकिफ थी लेकिन आई ऑलसो वांटे तो शो माई ट्रांसजेंडर कम्यूनिटी के इन चीजों से डरने की जरूत नहीं है जिन चीजों से एक बात की जा रही थी ट्रांसजेंरिस के आवले से वो अब हो नहीं है हमारे मौशरे में। इस अनलाइन ट्रांस्फोबिया के ऊपर, I genuinely don't even care about her that much. She is an ignorant, hateful and bigoted woman who is putting a marginalized community at risk just because she wants to get more views. जिन इंटरसेक्स का वो जिकर करती हैं कि हम उनके हकुक में के लिए आगे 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 आना चाहते हैं तो क्या वो परले उनकी मेडिकल रपोर्ट तेखती हैं? वफा का जब मुर्डर हुए सवाबी के अंदर है डॉल्फिन आयान को जब गोली मारी गई है तो क्या पहले उनकी इंटरसेक्स की रिपोर्ट देख के फैसला किया गया था कि उनको गोली मारी जाएगी? जब खौजा सराओं का गैंग रेप होता है, जैनो साइड होता है तो क्या वो चुगताई लबाटरी में उनका डी एने टेस्ट बचवाते हैं? जब उसकी इंटरसेक्स की रिपोर्ट वापिस आती है, फिर वो फैसला करते हैं तशधूद इंटरसेक्स की उपर नहीं हो खाला, तशधूद जेंडर एक्सप्रेशन की उपर हो उनका रहाए थे हैं और पेश्टर इंटरसेक्स अफरात को तो माबाप बच्पन के अंदर यो और्परेशन करवाकर लड़का बना थेँ लड़का बनाके बढ़ा करते हैं, जेनरा इडेंटिटी उसकी लड़का रहती है, लड़की उसकी शादी करते हैं और बाद में अगर बचे पैदा ना हो तो इल्जाम बेगम की उपर लगा देते हैं हम तो माशरे को इस मसले से निकाल रहे थे हम तो वालदेन को इस चीज़ की तरफ ला रहे थे कि अगर आपकी उलाद खवाजासरा है तो उसे एक आइडेंटिटी दें खवाजासरा है आइडेंटिटी दें, एकसेप्ट करें, वालदेन को बुलाएं, जिरगा बठाएं, उनको बताएं कि जी हमारा बेटा, हमने जिसको बेटे के तरफ बढ़ा किया वो दर असल खवाजासरा है उसाथ इज़त से पेशाओ, स्कूल्स के अंदर बुलिइंग खतम करें, इंप्लॉइमेंट की उपरचुनिटी इंक्रीस की तरफ आगे जा सकें हमारा तो मैरिज कोसके अंदर आपने देखा वे कुछ है ही नहीं बहुत जबर्दस आपने बात की है, अच्छा दो तीन आपके बारे में सवार, आपके ओपर एक अटक किया गया था और किस सान में किया था गया था गया था इसा गांग होता है जो के एकोनॉमिक लिए इतना स्ट्रॉंग नहीं है लेकिन उनका ख्वाजासराओं के अंदर और एक जिन्सी दिल्चस्पी होती है जिसके लिए उनको अगुलाम बनाना चाहते है या वो उनको अटक करते है उनकी वीडियो बनाई जाती है उनकी वीड जाले से इंतजार करें थे प्री मेडिटेटेड अटाक था जिसकंदर ब्रोक इंटो माइ कार और वांटे टेक मी आउट गांग रेप मी एक मेरा तालग भी खैवर बख्टून खास या तो मैं भी लड़ बड़ी और वाई ताइम आई वस ड़न बीटिंग दम पुलीस है अचाई यह भी सुने में आरे कि आपने का यह अच्छी एक और कुछ और पार में आप बूट कर सेक्स के बारे में बात कर चीज़ करती हैं चो शाइद इस हमारे मौशरे मुस्तारा से अभी तक होती हैं मैं जाती तोर पर समझता हूं किसी अद तक होनी चाहिए ताके मारे माश्रे के अंदर यह मगर बात तपका कौन सा वाला कर रहा है यह वो तपका कर रहा है जो इखलाकी हजयमनी बरकरार करके बैठाव है अभी आप यूट्यूब खोले निकाब वाली आप एक खातून नजर आएंगी जो पिस्तान चूसने के पचास शरी तरीके से खा रही होंगी उनकी वीडियो पर मिलियन्स ओव यूज होंगी और किसी को भी आतराज नहीं होगा लेकिन अगर कोई और गले में डुबटा डालके मिया बीवी की सेक्स पॉजिटिविटी की बात कर दे तो उस पर लोगों को आतराज हो जाएगा पर बात करना इसलिए जरूरी था और मैंने इसलिए इसको करना मुनासिब समझा बिकास मुझे यह लग रहा है कि एक ऐसा मौजू है जिसको हमारा मौशरा इन्विजिबल करने की कोशिश करता है और वो इन्विजिबल कर तो देता है लेकिन वह इन्विजिबल होता नही ह और आपको जगा जगा उसके इश्टिहार नजर आएंगे, राइट, वो आपको ठीक लग रहा है, लेकर जब मैं आकर ये बात कहूंगी, कि ये साइस की इनसेक्यूरिटी पॉर्नोग्रफी से पैदा हुई है, और ये होने की ज़रूरत नहीं है, वी नियुद तो बी माते असलामी तो खायर, उनने सेंट्रल सेक्रिटेरियट में बैठके बाकाइदा एक कैमपेइन डिजाइन किया पूरी मेरे खिलाफ, तो मुझे तो डेली डेथ रट्स आ रही है, आपकी सिक्यूरिटी आपके साथ है, आप कहां पर रहती है, आपके सिक्यूरिटी आपके माशालला, आमें बहुत डीटेल में इनूने एक्स्प्लैन किया और अगर कि भी मजीद वक्त देंगे तो मजीद इस हवाले से जानेंगे, खियर रखिएगा अपना लाफिज